स्वागत है गाइज आपका एक और नई video में। गाइज video स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये video थोड़ी सी लंबी हो सकती है, तो इस video को लास्ट तक देखना, क्योंकि गाइज इस video में मैं आपको एक एक पॉइंट, छोटे से छोटे पॉइंट गाइज मैं आपको क्लियर कराने वाला हूं कि आपका रिस्पेक्ट शॉर्ट चैनल कैसे मोनेटाइज होगा, क्या क्या अपने चैनल पर सेटिंग करनी है, क्या क्या गलतियां नहीं करनी है जिसकी वजह से आपके चैनल पे रीयूज्ड कंटेंट आता है ना, वो रीयूज्ड कंटेंट ना देखने को मिले। तो गाइज video को लास्ट तक देखना है, रिक्वेस्ट है कि लास्ट तक देखना, क्योंकि गाइज बहुत सारे मैसेज आप लोगों के इंस्टा पे आ रहे थे कि भाई मेरा चैनल चेक करके बताओ कि मेरा चैनल जो है सही है कि नहीं है, मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, जो मैं म्यूज़िक लगाता हूँ no copyright म्यूजिक है कि नहीं है, मतलब बहुत सारे गाइज क्वेश्चन आ रहे थे। तो आज के इस video में मैं सारे क्वेश्चन सारे क्वेश्चन गाइज मैंने पिक किया है और एक नए तरीके से गाइज मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपका चैनल मोनेटाइज हो सकता है, ठीक है। तो रिस्पेक्ट वीडियोस पे काम कर रहे हो गाइज, अदर video के, जो अदर क्रिएटर है उनकी तरह अगर आप पैसा कमाना चाहते हो तो इस video को लास्ट तक देखना, क्योंकि रिस्पेक्ट शॉर्ट चैनल गाइज आज बहुत ही, मतलब आज की डेट में बहुत सारे ऐसे क्रिएटर हैं जो नए नए आ रहे हैं, लेकिन वो अपने चैनल पर गलती कर रहे हैं, जिसकी वजह से क्राइटेरिया तो वो कंप्लीट कर रहे हैं गाइज। देखिए क्राइटेरिया तो ईजिली आपका कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन जब आप रिव्यू के लिए भेजोगे तब वहाँ पर दिक्कत होगी गाइज, ठीक है। तो video को ध्यान से देखना और लास्ट तक देखना, ठीक है, क्योंकि गाइस छोटी छोटी गलतियां ही आपको आगे बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकता है, तो वही गलतियां आपको नहीं करनी है। तो video को ध्यान से देखना और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, एक लाइक जरूर कर देना, और कुछ भी डाउट होता है इस video से रिलेटेड या अदर video से रिलेटेड कुछ पूछना है तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो। ये गाइस रही मेरे इंस्टाग्राम आईडी, ठीक है। चलिए गाइस video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस हम लोग बात कर लेते हैं कि सबसे मेन जो रिस्पेक्ट शॉर्ट के लिए होता है वो होता है रिस्पेक्ट शॉर्ट के लिए video, ठीक है, जिस पे हम रिएक्ट करेंगे। अब वो video डाउनलोड कहाँ से करना है, क्योंकि गाइस बहुत सारे क्रिएटर क्या करते हैं, आप लोग करते क्या हो कि यूट्यूब पे ही जाओगे, यूट्यूब से ही डाउनलोड कर लोगे, ठीक है ना, यही ना करते हो ना। लेकिन ये गाइस आपको नहीं करना है। अभी गाइस मैं आपको क्लियर कराने वाला हूं कि कैसे आपको डाउनलोड करना है, कौन से डाउनलोड करना है, कौन सी वीडियोस को डाउनलोड करना है और अपने चैनल पर सेटिंग क्या करनी है। सबसे पहले तो मैं आपको डाउनलोड करने का तरीका बता देता हूं कि video कौन सी डाउनलोड करनी है। देखिए आप यूट्यूब पे सर्च करें, सिंपल आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे शॉर्ट video, शॉर्ट video जो ये video आ रही है ना, इसको आपको डाउनलोड नहीं करना है। सिंपली भाई, सिंपली इसको आपको video डाउनलोड नहीं करना, सीधे आपको फिल्टर पे थ्री डॉट पे जाना, फिल्टर पे जाना है और क्रिएटिव कॉमन्स पर क्लिक करके आपको ये जो क्रिएटिव कॉमन्स वाली वीडियो आती है यहाँ पे इसको डाउनलोड करना है, क्योंकि गाइस यूट्यूब खुद बोलता है कि आप अपने कंटेंट के लिए जो है क्रिएटिव कॉमन्स वाली वीडियोस को डाउनलोड कर लेते हैं। ये हो गया पहला पॉइंट video डाउनलोड करने का। सेकंड पॉइंट क्या हो गया गाइस कि सेकंड पॉइंट जो हो गया, आप अपना क्लिप जो शूट करते हो अपने रिस्पेक्ट के लिए जो क्लिप शूट करते हो उसको कैसे शूट करना है। देखिए साइड में आप लोग देख सकते हो, इसमें शूट मैंने किया हुआ है, बहुत पहले का था, ठीक है, मैंने शूट किया हुआ है।
अभी लास्ट तक देखना, लास्ट तक।
इसमें आपको वॉइस भी होनी, फेस भी होनी, दोनों चीज़ आपको होना चाहिए।
चाकू निकालो, चाकू।
वॉइस ज़रूरी है। बहुत सारे क्रिएटर क्या करते हैं, हाँ कल एक मैसेज आया था, वो बोले कि भाई मेरा सिर्फ फेस है वॉइस नहीं है, तो ऐसे में गाइज आपका respect short channel monetize नहीं होगा, क्योंकि गाइज वहाँ पे यूट्यूब देखना चाहता है कि आप उसमें बोल रहे हो कि नहीं बोल रहे, आपका वॉइस है कि नहीं है, फेस है कि नहीं है, ठीक है, जेन्युइन बंदा काम कर रहा है कि नहीं है, ठीक है। तो उसमें मतलब ईजिली जल्दी मोनेटाइज करवाने के लिए अगर आप ये सब क्राइटेरिया फॉलो करते हो तो आपका चैनल जल्दी मोनेटाइज हो जाता है। तो आपका जो है फेस के साथ साथ वॉइस भी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। सेकंड पॉइंट हो गया। थर्ड पॉइंट गाइस क्या हो गया कि आप लोग म्यूजिक, बहुत सारे क्रिएटर कहते हैं कि भाई म्यूजिक कहाँ से डाउनलोड करें, म्यूजिक तो मैं यूट्यूब से ही डाउनलोड करता हूँ लेकिन फिर भी कॉपीराइट आ जाता है। तो भाई इसके लिए मैंने वीडियोस बनाया था, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो म्यूज़िक कैसे डाउनलोड करना है वो इस वीडियो को आप लोग जाके देख सकते हो, या ऊपर आई बटन में यहाँ पे देखो मैंने दे दिया है, ठीक है। आई बटन पे क्लिक करके आप लोग देख सकते हो, म्यूज़िक no copyright music है, ठीक है। तो no copyright ही म्यूज़िक आपको अपने respect short videos के लिए यूज़ करना है, ठीक है। कोई और इधर उधर की म्यूज़िक अगर आप डाउनलोड करते हो अपने वीडियो में लगाते हो तो कॉपीराइट आ जाएगा, फिर दिक्कत होगी, ठीक है। तो no copyright music use करो, इधर उधर की म्यूज़िक नहीं यूज़ करना। वीडियो ऊपर आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह मैंने दे दिया, आप लोग वहाँ से देख सकते हो। हाँ, थर्ड पॉइंट हो गया। फोर्थ पॉइंट गाइज आपको क्या करना है कि फोर्थ पॉइंट में जब भी आप अपने वीडियोस को एडिट करते हो, एडिट काइन मास्टर से अदर एप्लीकेशन से आप एडिट करते होगे ना, तो एडिट करते समय आपको क्या करना है कि आपको कलर ग्रेडिंग करना है। कलर ग्रेडिंग का मतलब जैसे कि वीडियो का थोड़ा बहुत कलर चेंज कर देना है, ठीक है, कलर चेंज कर देना है, इमोजी वगैरह लगाना है और ऊपर टेक्स्ट वगैरह अच्छे से ज़्यादा टेक्स्ट लिखना है, ठीक है, ज़्यादा टेक्स्ट लिखना है। लाइक जैसे कि आप लोग देखे होंगे जो बड़े बड़े क्रिएटर होते हैं, रिस्पेक्ट, वेट फॉर इंड, ठीक है, सैल्यूट वाले ही ना, इस इस टाइप के जो होते हैं कि वाह क्या बात है, इस तरीके से अपनी वीडियो में बोलना भी और कुछ लिख देना है। इमोजी, हेड सैल्यूट वाले जो इमोजी होते हैं ना, वो आपको उसमें वीडियो में ऐड कर देना है। लाइक अगर आप ज्योति मिष्टी आप लोग जानते ही होंगे, देखे होंगे, तो अपनी वीडियो में कुछ इस तरीके से लिखा हुआ उनके वीडियो में बहुत सारा मटेरियल होता है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट। फिफ्थ पॉइंट आपका हो गया सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट फिफ्थ पॉइंट हो गया गाइज कि आपको अपने चैनल पे लॉन्ग वीडियोस भी अपलोड करनी है, ठीक है। लॉन्ग वीडियो गाइज बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लॉन्ग वीडियो अगर आप अपलोड करते हो तो आपका जो चैनल है वो ईजिली मोनेटाइज हो जाएगा, क्योंकि जब आप रिव्यू के लिए भेजते हो तो यूट्यूब वहाँ पे मैनुअली चेक करता है कि कोई बंदा उस चैनल पे काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो अगर आप उसमें बोलते हुए नजर आएंगे, आपका चेहरा होगा, आप उसमें बोलोगे तो आपका यूट्यूब समझेगा कि हाँ इस बंदे का ही चैनल है, कोई रोबोटिक सिस्टम नहीं है, चैनल ईजिली monetize हो जाएगा, ठीक है। तो लॉन्ग वीडियो हफ्ते में एक दो वीडियो अगर आप डाल देते हो तब भी काम चल जाएगा, ठीक है। ये मतलब चैनल को जल्दी से मोनेटाइज करवाने का मैं प्रोसेस बता रहा हूँ, क्योंकि गाइज वैसे तो अगर आप रिव्यू के लिए भेजोगे तो बहुत सारे जो क्रिएटर होते हैं उनके जो चैनल्स होते हैं वो छः महीना सालों तक रिव्यू में ही पड़े रहते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो अपने चैनल पर बहुत सारे उनके वीडियो पर कॉपीराइट होते हैं, उनके वीडियो में फेस नहीं होता है, वॉइस ओवर वाले चैनल होते हैं। ऐसे चैनल जो गाइज बहुत ही समय तक, लॉन्ग समय तक रिव्यू में पड़े रहते हैं, जल्दी मोनेटाइज नहीं होते, इस बात का ध्यान रखना।
ठीक है। छठा पॉइंट, सिक्स पॉइंट हमारा क्या हो गया कि आपको क्या करना है, वीडियो अपलोड करते टाइम आपको क्या करना है कि आपको सेम टाइटल नहीं रखना है। बहुत सारे क्रिएटर क्या करते हैं कि अपने पिछली वीडियोस का ही कोई अगर एक वीडियो वायरल हो गया तो उसी का टाइटल रख देंगे, ऐसा नहीं करना है। रीयूज्ड कंटेंट यहीं से आता है। और एक ही क्लिप अगर आपने वीडियो को शूट किया है तो वही क्लिप अगर हर वीडियो में यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, सोचते हैं कि सिर्फ रिएक्शन ही तो देना है, ऐसे ही तो करना है, तो वही क्लिप लगा दो, तो ऐसा नहीं। इसी, इसी को जब यूट्यूब रिव्यू करता है तो रीयूज्ड कंटेंट देता है, क्योंकि आप एक ही क्लिप बार बार रीयूज कर रहे हैं, रीयूज कर रहे हैं, तो रीयूज्ड कंटेंट आता है। तो आपको सेम टाइटल नहीं रखना है, फेस वाली जो वीडियो है आपको सेम क्लिप नहीं रखना है, ठीक है, सेम क्लिप नहीं रखना है, सेम टाइटल नहीं रखना है और सेम म्यूजिक नहीं रखना है। चलो सेम म्यूजिक तो चल जाएगा, वो तो नॉन कॉपीराइट है, लेकिन सेम टाइटल और सेम क्लिप आपको नहीं रखना है, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स गाइज मैंने आपको बता दिए, ठीक है, ये सारे गाइज पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए। अब गाइज आपको अपने चैनल पर सेटिंग क्या करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए जब आप आ, क्या करते हो, जब नया नया चैनल आप ओपन करते हो तो सीधे आप करने क्या लगते हो कि नया चैनल ओपन किया, चैनल ईमेल आईडी से लॉगिन हो गया, यूट्यूब आ गया, बैनर लगा दिया, पीछे का लोगो लगा दिया, ठीक है, बस इतना ही करते हो। लेकिन चैनल का जो अंदर की सेटिंग होती है उसको आप लोग नहीं करते हो कि आपका रिस्पेक्ट शॉर्ट चैनल उसकी कैटेगरी क्या होने वाली है, ठीक है, टैग्स वगैरह क्या लगाने हैं, कीवर्ड्स वगैरह क्या लगाने हैं। यूट्यूब को तो पता चलेगा ना कि आप इस टॉपिक पे वीडियोस बनाते हो तो तभी तो आपका वीडियो शॉर्ट फीड में भेजेगा, ब्राउज फीचर्स में डालेगा, यूट्यूब सर्च से अगर कोई सर्च करता है तो उसमें जाएगा। ये सब कब आएगा? ये सब तभी आएगा जब आप अपने यूट्यूब सेटिंग में जाके सेटिंग करोगे, कीवर्ड्स वगैरह ऐड करोगे, कैटेगरी वगैरह रखोगे, ठीक है। ये नए क्रिएटर नहीं करते हैं, मुझे पता है नहीं करते हैं और ना किए होंगे। अगर आप अभी तक नहीं किए होंगे तो ये सेटिंग ज़रूर ऑन करो। चलिए शुरू करते हैं सेटिंग। सबसे पहले तो मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं।
ओके गाइस, तो सबसे पहले तो हम क्रोम ब्राउज़र पे आ जाते हैं। देन आपको क्या करना है कि अपने यूट्यूब चैनल पे आ जाना है, ठीक है। ऊपर थ्री डॉट गाइस दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके सबसे पहले चेक कर लेना कि आपका डेस्कटॉप मोड लगा है कि नहीं, डेस्कटॉप मोड ऑन कर लेना है। फिर गाइस प्रोफाइल पे जाएंगे और यहाँ पे योर चैनल पे चले जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम आ गए गाइस। और यहाँ पर सबसे नीचे गाइस आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे हमारा मेन चीज़ है चैनल का, तो यहाँ पे चैनल पे क्लिक कर देंगे, चैनल पे क्लिक कर देंगे। चैनल पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे एक चैनल का कीवर्ड होता है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो चैनल का जो कीवर्ड है, मैं यहाँ थोड़ा सा जूम करूँ हल्का से, यहाँ पे देखो चैनल का कीवर्ड होता है, ठीक है। तो चैनल का कीवर्ड मतलब हमारे चैनल का नाम था रिएक्शन वाला, ठीक है। तो हमने अपने चैनल का नाम देखिए यहाँ पे ये ऐड करके रखा है, देखिए रिएक्शन वाला, रिएक्शन वाला, वाला रिएक्शन, इस तरीके से। मतलब आपका अगर चैनल है तो आगे का वर्ड, पीछे का वर्ड, इधर उधर करके आप इसमें कीवर्ड में ऐड करोगे। यहाँ पे जब तक आप ऐड नहीं करोगे तब तक आपका चैनल जो है सर्च लिस्ट में नहीं आता है। और यहाँ पे ऐड करने से आपका चैनल यूट्यूब को पता चलता है कि हाँ इस कोई भी अगर सर्च करता है तो यूट्यूब को ऑलरेडी पता चल जाता है कि हाँ इसमें कीवर्ड जो पड़ा है उसी से रिलेटेड आपका जो पहले फर्स्ट रिजल्ट होता है वो आपका सर्च लिस्ट में वहाँ पे देखता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपने चैनल के नेम यहाँ पे फिल कर दोगे, ठीक है। यहाँ पे अपने चैनल का नेम फिल कर दोगे। यहाँ पे देखिए मैंने फिल किया हुआ है, ठीक है। और, और जिस भी रिलेटेड आप वीडियोस बनाते हैं जिस भी कैटेगरी का, तो यहाँ पे कुछ कैटेगरी यहाँ पे रख दोगे, जैसे वीडियो कैसे वायरल करें, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है गाइस कि जब भी कोई ऑडियंस कीवर्ड सर्च करती है तो आपका वीडियो वहाँ पे जो नीचे ब्राउज फीचर्स में जाने का चांस ज़्यादा बना रहता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो है कीवर्ड जो है गाइज आप ऐड करके ज़रूर रखो। ये कीवर्ड गाइज ऐड करना यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। जब तक आप यहाँ पे कीवर्ड नहीं रखोगे तब तक आपका चैनल सर्च लिस्ट में नहीं आने वाला है। तो यहाँ पे अगर आप कीवर्ड ऐड करके रख देते हो तो आपका चैनल सर्च लिस्ट में आसानी से दो मिनट के अंदर गाइज आ जाएगा। करके देखो, ठीक है। तो फिलहाल इस video में इतना ही है, ज़्यादा कुछ है नहीं। और ये जो कीवर्ड मैंने ऑलरेडी और लगा रखे हैं, जैसे कि यूट्यूब शॉर्ट्स वायरल कैसे करें, शॉर्ट्स वायरल कैसे करें, तो आप भी चाहो तो इसमें फिल कर सकते हो, ठीक है। काफ़ी हेल्प मिलती है वीडियो को ग्रो होने में, चैनल को ग्रो होने में, ठीक है।
होप गाइज आप लोगों ने सेटिंग ऑन कर लिया होगा, ठीक है। तो यही मेन इंपॉर्टेंट सेटिंग होती है, ये आपका जो हेल्प करता है वो ब्राउज फीचर्स में जाने को आपकी वीडियो को हेल्प करेगा, शॉर्ट फीड में लेके जाएगा, ठीक है, और सजेस्टेड में लेके जाएगा। सबसे ज़्यादा गाइस शॉर्ट फीड में जाता है अगर आप ये कीवर्ड्स ऐड किए होंगे अपने चैनल के कीवर्ड्स में। यूट्यूब को पता चलना चाहिए कि आपका कैटेगरी क्या है, आपका चैनल के नीच क्या है, आप किस तरीके के वीडियोस बनाते हैं, तभी आपकी वीडियो आगे रिकमेंड करेगा, ठीक है। ये बेसिक सेटिंग होती है, इससे चैनल गाइस इजीली मोनेटाइज होता है, जल्दी मोनेटाइज होता है। जब सारे आप बेसिक्स जो सेटिंग्स होती है उसको अगर आपने आपने कंप्लीट करके रखा होगा तो ईजिली मोनेटाइज हो जाता है। ज़्यादा यूट्यूब को समय नहीं लगता है चेक करने में कि क्या क्या है, कोई ऑलरेडी फुलफिल आपका क्राइटेरिया आपका फुलफिल है तो ईजिली मोनेटाइज हो जाता है और ना ही रीयूज्ड कंटेंट आएगा। अगर ये सारे क्राइटेरिया आप फॉलो करते हो तो आपके चैनल पे कभी भी रीयूज्ड कंटेंट नहीं आएगा, ठीक है। इतने सारे पॉइंट्स गाइस मैंने क्लियर करा दिए। अगर आपको और भी कुछ पूछना, कुछ डाउट है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो कि आज सारे क्वेश्चन मैंने पिक किए थे। अगर आपको के साथ कुछ और प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो इंस्टा पे। तो फिलहाल आज के इस video को इतने रखते हैं गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।